चुनाव की तैयारी हम सभी पर भारी। आप समझ रहे होंगे हम किस बारे में बात कर रहे हैं। हम सभी जानते हैं आने वाले साल में मध्य प्रदेश में विधानसभा के चुनाव आने वाले हैं और हमेशा की तरह फिर से सरगर्मियाँ तेज हो चुकी है कि अब रोजगार उपलब्ध कराए जाएँगे। एसआई की भर्ती पिछले चार पाँच सालों से नहीं हुई है, लेकिन खबरें आ रही है यहाँ तक कि मुख्यमंत्री जी ने घोषणा भी की है कि वो एक लाख भर्ती करेंगे। तो इसी का विश्लेषण करने के लिए हम दैनिक भास्कर का एक कटिंग आपसे शेयर कर रहे हैं, जहाँ पर जो है आ, सारी डिटेल दे रखी है कि जहाँ प्रदेश में एक लाख भर्ती की तैयारी की बात चल रही है, उसके बावजूद तीन लाख से ज़्यादा पद खाली है, चौवालीस विभागों में सर्वाधिक रिक्तियाँ हैं। तो इस क्या है, किस प्रकार से है, डेटा आपके सामने उपलब्ध है, कितने पद है, किस विभाग से हैं और क्या सारी परिस्थितियाँ हैं। तो देखना होगा कि क्या सरकार सच में भर्ती करती है और तीन लाख पद खाली है तो इन सभी पदों पर भर्तियाँ क्यों नहीं हो रही है और क्यों वो रिटायरमेंट की एज बढ़ाने पर तुली हुई है। क्योंकि चर्चा यहाँ तक थी कि रिटायरमेंट की उम्र जो है बासठ से पैंसठ साल कर दी जाएगी। खैर अभी ऐसा हुआ नहीं है, लेकिन अगर ऐसा होता है तो कहीं ना कहीं जो हम एस्पिरेंट्स हैं, जो विभिन्न विभागों को लेकर, विभिन्न कोर्स को लेकर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं, अपने सपने सजोते हैं सरकारी नौकरी के प्रति, कहीं ना कहीं हमें उस एज बढ़ाने से नुकसान होगा। और खाली पड़े हुए पद पर ये एग्ज़ाम ले नहीं रहे हैं, तो पता नहीं हम शायद कोचिंगों को ही भला कर रहे हैं, क्योंकि एग्ज़ाम तो होती नहीं है। आप सभी जानते हैं, हालाँकि ऐसे ही पेपरों में कटिंग चलती थी ऐसा ही जॉब को लेकर, लेकिन पिछले चार पाँच सालों से कोई Vacancy नहीं निकाली है। ले दे के इक्का दुक्का निकाली थी पुलिस की, तो उसमें भी जनरली निराशा ही लगी है, क्योंकि इस प्रकार से कई रूल्स थे। तो चलिए आपके सामने डेटा है, आप देख सकते हैं किस प्रकार से क्या पद खाली है, क्या नहीं है, और अब तक के किन विभागों में Vacancy ली ही आ, मतलब यहाँ Vacancy ही नहीं है। ठीक है, तो इस प्रकार से यहाँ पर बताया गया है, तो आप देख सकते हैं। तो I hope आपको ये वाला छोटा सा हमारा वीडियो पसंद आएगा। So subscribe our channel, like, share, comment, have a nice day and thanks for watching. और बताइएगा आप इस इस विषय पर क्या सोचते हैं।